श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं अक्षय तृतीया, जिसे आखा तीज भी कहा जाता है, इसकी पूजा में हमें किन किन सामग्रियों की आवश्यकता होती है, इन सभी सामग्रियों की जानकारी मैं इस वीडियो के माध्यम से शेयर करूंगी। तो वीडियो को शुरू करते हैं। 2023 में अक्षय तृतीया का त्यौहार 22 अप्रैल 2023 को मनाया जाएगा। ये दिन खरीदारी के लिए बहुत ही शुभ होता है। यदि आप ज़मीन पे पूजा कर रहे हो तो ज़मीन पर रंगोली बनाने के लिए या चौक पूरने के लिए आटा या हल्दी या गोबर ले लें। यदि आप चौकी पर पूजा कर रहे हो तो आप एक चौकी और उस पर बिछाने के लिए पीला या लाल वस्त्र भी रख लें। तो आइए जानते हैं हमें पूजा में किन किन सामग्रियों की आवश्यकता होती है। अक्षय तृतीया को गर्मी की धनतेरस भी कहा जाता है, इसलिए इस दिन लक्ष्मी जी के साथ गणेश जी का भी पूजा किया जाता है। तो इनकी आप चाहे मूर्ति ले लें या कोई विग्रह ले लें। इसके साथ साथ लक्ष्मी जी को चढ़ाया जाने वाला उनका अति प्रिय गोमती चक्र, कमलगट्टा के बीज, कौड़ी को भी पूजा में अवश्य रखें। यदि आपके पास ये सब नहीं है तो अक्षय तृतीया के दिन आप इन्हें अपने घर ला सकते हैं। सोने या चांदी के आभूषण, सिक्के, रुपए को भी अवश्य पूजा में रखें। इस दिन तिजोरी की भी पूजन किया जाता है। इसी के साथ आप एक घी का दीपक, धूप दीप और आरती करने के लिए कपूर भी रख लें। रोली, सिंदूर और चंदन को भी अपनी पूजा थाली में शामिल करें। गणेश जी को अर्पित करने के लिए एक जनेऊ ले लें और वस्त्र समर्पित करने के लिए कलावा रख लें। इसके बाद भगवान गणेश और माता लक्ष्मी जी को अर्पित करने के लिए फूल माला भी रख लें और थोड़ी सी दूर्वा भी रख लें। अक्षय तृतीया की पूजा में चने की दाल और जौ को विशेष रूप से रखा जाता है। चने के दाल को स्वर्ण के रूप में माना जाता है। इन दोनों का आज के दिन दान करना सोना दान करने के बराबर होता है, तो इनका इनको पूजा में अवश्य रखें। आप चाहे तो जौ का सत्तू भी पूजा में रख सकते हैं। पंचमेवा रख लें। आज के दिन ठंडे और मीठे सामग्रियों का भोग अर्पण किया जाता है, चाहे वह फल हो या मीठा। कच्चे आम को भी आज की पूजा में रखा जाता है। यदि आपके पास हो तो उसे पूजा में ज़रूर रखें। थोड़ा सा गुड़, चीनी, बतासा जो भी आपके पास हो उसे भी रख लें। मुख शुद्धि के लिए लौंग इलायची रख लें। अक्षय तृतीया की पूजा में जल कलश का विशेष पूजन किया जाता है। यदि बैसाख महीने में मिट्टी के कलश की पूजा करके उसको किसी ज़रूरतमंद को दान कर दिया जाता है तो वह अति उत्तम फलदायी माना जाता है। तो आप आज के दिन मिट्टी का एक बड़ा कलश, बड़ा का मतलब एक आदमी के पीने योग्य उसमें जल आ सके ऐसा कलश भी पूजा में रखें। इसके अलावा चार छोटे छोटे कलश भी पूजा में रखें।
यदि आपके पास ये कलश नहीं है, पहले तो कोशिश करें कि आप इन्हीं कलश की पूजा करें। यदि संभव नहीं हो पा रहा है तो आप पूजा में रखे हुए कलश का प्रयोग कर सकते हैं।
एक जटा वाला नारियल तथा आम के पल्लव भी रख लें।
साथ में मौसमी फल रखें, खीरा, ककड़ी, खरबूज, तरबूज, अंगूर, अनार, जो भी आपको मौसमी फल मिल जाते हैं उसको पूजा में अवश्य रूप से रखें। अक्षय तृतीया के दिन चंदन का विशेष महत्व होता है, तो पूजा में चंदन को अवश्य रखें। पूजा में दक्षिणा के लिए कुछ दान दक्षिणा रख लें, कुछ रुपए रख लें। अक्षय तृतीया का पर्व दान का पर्व होता है, क्योंकि आज के दिन किया गया दान अक्षय हो जाता है और हमें अनंत गुना फलों की प्राप्ति होती है। इसके साथ साथ आज आप एक गुल्लक भी रख पूजा में रख सकते हैं और उसमें डालने के लिए कुछ रुपए या सिक्के भी रख लें। इस गुल्लक का भी आज के दिन पूजा में ज़रूर शामिल किया जाता है। तो कुल मिला के अक्षय तृतीया की पूजा में हमें इन सामग्रियों की आवश्यकता होती है। यह सामग्री पारंपरिक पूजा की पूजन सामग्री है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।